प्रेक्टिस सारा खेल शुरू होगा दोस्तों प्रेक्टिस से प्रेक्टिस क्या होती है जानते हैं एक ही काम को बार बार करते हैं कितनी बार करना जानते हैं जब तक आने ना लग जाए बड़े बड़े उधारन हैं ऑस्ट्रेलिया इंडिया के मैच में ब्रेड हॉग ने लिए के मैश में ब्रेड होग ने सचिन तेंदुलकर को बोल्ड मारा इन 2007 तेंदुलकर जब लॉट के पैविलिन जाने लगा ब्रेड होग के लिए बहुत बड़ा चीवमन्ट था क्योंकि ब्रेड होग अभी नया था नौसे किया था बारा साल पहले और तेंदुलकर का विक कि बहुत सुनेरा दिन है आज कि आज मैंने आपको बोल्ड किया है बड़ी खुशी-खुशी में वो बॉल लेके गया एक ओनर के साथ और तेंदुलकर ने इसके उपर लिखा ये दिन तेरी जिन्दगी में फिर कभी नहीं आएगा और मैं आपकी जानकारी के लिए बता द ब्रेड हॉग तेंदुलकर की विकिट नहीं ले सका साथ और मैं कहानिया आपको क्यों सुना रहा हूं मैं आपको कहाणी इसली सुना रहा हूं कि उसने जब ऑल पे लिख दिया होगा ना कि यह शंड तेरी जिन्दगी में फिर नहीं आएगा यह जाने के बाद वो बियर न नहीं खा रहा हुगा, एक चीज कर रहा हुगा, क्या confidence रहा हुगा एक लाइन लिखने के बाद, लिख दिया, अब उसको प्रूफ करना है, उस जैसा बन जा, उस लाइन को प्रूफ करने लायक बनना है, कितनी practice करी होगी, कि इज़त खराब ना हो जाए, आज आप लिख दो, आप लिख दो, और फिर उस लाइन को प्रूफ करने के लिए अपने आपको मैं कहता हूँ, जला डालो, practice का बहुत बड़ा खेल है, practice से बड़े-बड़े पहार इट गए, मैं एक कहानी सुना रहा था उस दिन भी किसी को पाबलो पिकासो की, पाबलो पिकासो दुनिया के स रहे, can you draw something for me, क्या तु मेरे लिए कुछ sketch ड्रॉ कर सकते हो, उसने एक paper लिया, एक pencil लिया, और कुछ sketch ड्रॉ किया, उस लेडी के हाथ में, तीस सेकंड में पलड के दिया, उसने बोला, lady, this is for you, this is a painting worth 50 lakh rupees, this painting cost, 50 lakh rupees, लेडी को तो विश्वासी नहीं हुआ, कि how a person paint a painting in just 30 seconds, worth rupees, 50 lakhs, तो लेडी गई, तिन चार जगा से उसका rate पता किया, उसने बोला, it's a Pablo Picasso painting, ma'am, उसने बोला, yes, it's a Pablo Picasso painting, कितने का खरीद होगी, मैंना, कम से कम 50 lakh रूपर हम आपके दे सकते हैं, लेडी वाशॉग, my dear, she was shocked, 50 lakh रूपर के painting, 30 seconds में, उसने पता किया Pablo Picasso कहा रहते है, ढूंडी, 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 exhibition कहीं थी, Pablo Picasso की, ढूंडे, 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 Pablo Picasso के पास पहुंची, sir, आपने मुझे पहचाना, मैं वही लेडी हूँ, मैं आपको मिली थी, आपने मेरे लिए एक painting ड्रॉपर करी थी, 30 seconds में 50 lakh रूपर की, 50 lakh की है, sir, उसने बनाई है, उसने बनाई है, उसने बनाई है, सर, मैं सीखना चाहती हूँ, 30 seconds में 50 lakh की painting कैसी बनाई जाती है, पावरान ने का, look ma'am, जो painting आपने 30 seconds में 50 lakh की बनी हुई देखी, उसको बनाने के लिए मुझे 30 साल लग गए, 30 साल लग गए, it took me 30 long years to draw a painting worth rupees, 50 lakh rupees in just 30, ये कुछ भी कर सकता है, sir, मेजर ध्यान चंद को हौकी का जादूगर बोला जाता है, हौकी खेल रहे है, प्रेक्टिस किसके उपर करते हैं, पट्री के उपर, जो railway track है उसके उपर प्रेक्टिस कर रहे हैं, बाल और स्टिक लेकर, को ऐसे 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 गुमारे हैं कि बाल गिरे नहीं, बैलन्स बना रहे हैं उसका, और मैच खिल रहे हैं, ओलम्पिक के अंदर मैच खिलते रहे हैं, लोगों ने स्टिक तोड़के देखी कि साला इस आदमी का बैलन्स क्या है, ये चिपका चिपका के चलता है, कि मेगनेट लगा है, लगणी म यह मैच हार जाएंगे. ध्यान चंद के बोला रोक दो मैच और पता करो, मेजर्मेंट करो ये गोल पोस्त साला गड़ बड़ है. इस गोल पोस्त में खुच गड़ बड़ है। उसने बोला मेजर कैसी बाते करते हूं? आर यू मैड इस ओलंबिक ये कैसे पॉसिबल है उसने बोला मैं नहीं जानता मेजर ध्यान चंद बहुत बड़ा नाम था तो रेफरी आई मेजरमेंट का इंस्टूमेंट लेकिया है गोल पोस्ट मेजर किया दो फुट छोटा निकला इतना कॉंफिडेंस एक्स्ट्रीम कॉं इतिमान होते हैं सर और ये आपको जिन्दगी में आस्मान तक पहुचा सकता है